बच्चों आपने पिछली क्लस में O की मात्र और A की मात्रा सिख लिया था अभी आप सिखेंगे E की मात्रा E की मात्रा यानि कि जैसे कि आपको पता है A इस पर लिखते हैं na O पहलाक्षर है A जो है दूसराक्षर है E जो है तीसराक्षर है इकी मात्रा आपको अभी सिखने है ठीक है देखे इदर इकी मात्रा कैसे होती है दार्ण के लिए को हलन के साथ लिखना है को अधिक इकी मात्रा की ठीक है को हलन के साथ इकी मात्रा की इसके बाद को हलन के साथ इकी मात्रा की इसके बाद चो अधिक इकी मात्रा की इस तरह का E की मात्रा को लगाया जाता है यदि आप इस तरह भी लिख सकते हैं कि ऐसा ही लिखना है कर क्या ऐसा नहीं है यदि बारा कड़ी में लिखना है तो यह E की मात्रा उपयोग तो होती है यदि वैंग जन अस्वार को मिलाकर लिखना है तो क्या है कर हालन के साथ E की ऐसे भी लिख सकते हैं आप दिखे लिखे लिखी कर हालन के साथ कर ई की ठीक है ठीक है ठीक है एसे की दो तरफ से लिखने के लिए आता है चलिए अब आगे मैं कुछ ऐसे बोर्ट लिखूंगी अलग अलग करके तो आपको वह जोड़ कर लिखना है मैं सिर्फ आपको एक सिखाऊँगी बाकी का जो है वह आप बोर्ड पर लिखा हुआ रहता है वह कॉपी करके दीज ठीक है या लेकिए, मैं लिखते जाऊँगे, जोड़ना है और पढ़ना है, जोड़े और पढ़े, ठीक है, च, अधिक, इ, अधिक, ड, अधिक, य, अधिक, आ, इसका क्या है, च, अधिक, इ, यानिकी, ची हो गया, तो यहां पर क्या है चीडिया एसे लिखना है दूस्ता वाला जो है वह है इसका क्या आता है वह आप लिखिए ठीक है तीसरा वाला जो है लिखकर बताऊंगे इसका क्या होता है वह आप लिखिए छोता वाला जो है वह है क अधिक इ अधिक स अधिक आ अधिक न अधिक आ अधिक आ अधिक आ ठीक है यहाँ पर क्या होता है बूल लिखिए आप पांच वाजो है वह है इसका क्या होता है बूल लिखिए अधिक आ अधिक आ अधिक आ अ अधिक आ आ, अधिक र, अधिक ई, अधिक य, अधिक अ, अधिक ल, अधिक अ इन्हों अधिक यह, चीक है? यह हो गया, इकी मात्रा देखना है यहां होने के बाद आपको आगे क्या करना है? अभी देखे, मैं बताऊंगे आपको इमात्रा से बने हुए शब्द को कितने लिखने हैं? जैसे मैं टेक्स्ट बुक में दिया गया है रवी, छवी, तील, गती, हरी, मिल, जिल, किताब, गिटार, तक्या, जिराफ, शियार, हिरन, शिकार, रविवार, शनिवार, किशमेश, साइकिल और गिरगिट इस थरी के से शब्द जो है, आपको दूसरे वाले लिखने हैं दूसरे वाले यानि कि कैसे? जैसे कि मैंने इतने सारे शब्द बता दिये, यह शब्द है इससे अलावा आपको दूसरे शब्द, इकी मात्रा शब्द आपको लिखने हैं वो दूसरे वारे शब्द जो है उसको बीस शब्द आपको लिखनेंगे आगले क्लास में हम मिलेंगे इसके रिलेटेड एक्सरसाइड इस लेका तब तक के लिए धन्यमाद